अस्सलाम वालेकुम guys, my name is Mohammad Mubashir Irfan, you are watching Crypto Mobi YouTube channel. Welcome to the quick BTC updates. यहाँ पे cpi की रिपोर्ट हमारे पास आ चुकी है। मुझसे लोग कह रहे थे कि सर आप 7.6 गलत बोल रहे हैं, 7.3 एक्चुअल मैं वाई ओ वाई को मतलब ईयरली बेसिस को मिला के बोला था कि जीरो पॉइंट जो थ्री था उसको मैंने इसलिए कंबाइन किया था उसके साथ क्योंकि वो उसका मंथली था, ठीक है। तो मैं इसके साथ आपको ईयरली बता रहा था, तो वो पूरा जो बन रहा था वो 7.7 एक्चुअल था, लेकिन असल में जो एक्चुअल था अगर हम एम ओ एम को हटा दें जो कि मंथली था तो 7.3 था, और अब जो cpi डेटा आया वो 7.1% जो है वो आया है, और अगर हम वाई ओ वाई को भी साथ कर लें तो 7.3% टोटल ये बन जाता है। तो हम एक्सपेक्ट यहाँ पे कर रहे थे 7.2 तक का, लेकिन यहाँ पे आया हमारे पास 7.1 जो कि लेस देन एक्सपेक्टेशंस आया। तो ये एक बहुत ही ज्यादा बुलिश साइन है क्रिप्टो मार्केट के लिए। वैसे तो बिटकॉइन की मार्केट्स को, क्रिप्टो मार्केट्स को fomc से फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन जब वॉल्यूम लो हो जाता है तो ये सब चीजें हमें देखने लायक होती है, क्योंकि जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो वही इन्वेस्टर्स होते हैं जो कि स्टॉक मार्केट्स में और ये इन सब चीजों में साथ इन्वेस्ट करते हैं। तो भी आपने देखा होगा जब हमारे पास स्टॉक मार्केट में ग्रीनरी नजर आती है उसी वक्त क्रिप्टो मार्केट में ग्रीनरी जो है वो नजर आती है। लाइक जैसे भी यहाँ पे हमारे पास एक पंप नजर आ रहा था, प्री cpi पंप जिसको हम कह रहे थे कि जो एक पंप हो रही थी मार्केट, वो यहाँ पे हमारे पास स्टॉक मार्केट का असर था जिसमें स्टॉक मार्केट के साथ साथ मार्केट अच्छा रिएक्ट कर रही थी, ठीक है। अब आपका ट्रेड सेटअप यहाँ पे क्या होना चाहिए और वीकली लेवल पे मैंने क्या ऐसी चीज देखी जो कि मैंने आपको बताई भी थी, और अब उसके रिगार्डिंग आपको अब जो चीज है इसके चीज रिलेटेड आपको कैसे ट्रेड लेनी है, ठीक है। यहाँ पे हमने डिस्कॉर्ड में लोगों को एक एक सेकंड से आप लोगों को अपडेट रखा, 5 मिनट का मैंने पूरा बताया कि बिटकॉइन के अंदर वीक्स वीक्स लगेंगी, आपने कोई ट्रैप में नहीं आना, ठीक है। भले 400-500 डॉलर की मूव आ जाए, हम लोग जब कवर करते हैं seven point four seven तीन थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर पे था बिटकॉइन, और अभी की अगर हम बात करें तो बिटकॉइन है 17,900, मतलब 400 डॉलर का एक अपवर्ड की तरफ मूव आया है। अब इसको देखकर आप लोगों को लालची क्यों नहीं होना, क्योंकि अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे चीज क्या है, फंडा क्या है, इस चीज को हमें समझना काफी ज्यादा जरूरी है। इस वक्त देखो हर कोई बुलिश है और बुलिश होने के बाद हर कोई यहाँ पे बाइंग करो, बिटकॉइन की प्राइस जो है वो ऊपर जा रही है, ठीक है। ऑल्ट्स क्यों नहीं पंप हो रहे उसका भी मैं आपको जवाब देता हूँ, ठीक है। हर चीज की वैल्यू यहाँ पे हमारे पास जो है इस वक्त बिटकॉइन की वैल्यू तेजी से ऊपर जा रही है, ठीक है। तो हर कोई बाइंग करना है और हर कोई बाइंग के चक्कर में इस वक्त बाइनेंस के FUDS को अवॉइड कर रहा है। सेम बिल्कुल उसी तरीके से जब बिटकॉइन के अंदर एक हमारे पास पंप आ गया था और पंप के चक्कर में जब यहाँ से मार्केट ने हमारे पास एक रेजिस्टेंस को ब्रेक किया था, ठीक है, रेजिस्टेंस ब्रेक करने के बाद इस लेवल से जब हमारे पास पंप आया था, उस पंप के चक्कर में हर कोई इस चीज को भूल गया था कि पीछे से एफटीएक्स जो है वो बैंकरप्ट के माहौल पर आ चुकी है और ये सब चीजें हो रही हैं। और इस वक्त भी यहाँ पे यही हो रहा है कि लोग पीछे बाइनेंस के FUDS को अवॉइड कर रहे हैं और सब लोग यहाँ पे फोमो में आके बिटकॉइन को बाय कर रहे हैं। तो इन सब चीजों से आपने बचकर रहना है। कल यहाँ पर fomc है, fomc के बाद जो फैसला होगा उसके बाद हम एंट्री लेंगे, लेकिन अभी की अगर मैं बात करूं तो मैं यहाँ पे वेट करूंगा कि बिटकॉइन यहाँ पे एक क्लोजिंग करे, ठीक है, 4 आवर्स की जो हमारे पास 1 घंटा और 50 मिनट मतलब ऑलमोस्ट 2 घंटे बाद है। क्लोजिंग के बाद बिटकॉइन इस एरिया को एक अच्छी सपोर्ट बनाए, क्योंकि ये हमारे पास एक रेजिस्टेंस थी। अगर इसको सपोर्ट बना के हमारे पास कुछ वॉल्यूम शो करता है तो मैं यहाँ पे एक नैनो एंट्री लूंगा जो कि मेरी ओपन होगी और eighteen thousand, eighteen thousand two hundred dollars के एरिया तक जो है मेरी वो क्लोज हो जाएगी। अब eighteen thousand two hundred, five hundred dollar वाले एरिया इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, ठीक है। अगर अब अगर इसने बिटकॉइन ने 17,700 को अगर फ्लिप कर दिया है, वहां के ऊपर सपोर्ट बना ली, ठीक है। अभी मैं बिटकॉइन में एंट्री इसलिए नहीं रहा क्योंकि मुझे बिटकॉइन इस वक्त काफी ज्यादा ओवरबॉट लग रहा है, ठीक है। करेक्शन लेने के लिए नीचे आएगा, जिस वॉलेटिलिटी के साथ ये ऊपर गया उस वॉलेटिलिटी के साथ ये नीचे भी आएगा, और जब ये अपनी एक सपोर्ट मेंटेन करेगा उस वक्त मैं अपनी एक सुकून से एंट्री लूंगा। देखो 400-500 डॉलर के चक्कर में ना आप 50 परसेंट रिस्क और 5 परसेंट रिवॉर्ड मत लिया करो, पहले देख लिया करो सुकून से कि मार्केट किस वे में क्लोज हो रही है, किस तरीके से हो रही है, पीछे फंड्स भी चल रहे हैं बाइनेंस के, तो मेरा स्टॉप लॉस किधर होना चाहिए, मुझे अपनी रिस्क मैनेजमेंट किस तरीके से करनी है, हम उस तरीके से यहाँ पे चलना है। ओके करेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, वही चीज़ मैंने बताई, क्लोजिंग हो, यहाँ पे आप देखो सपोर्ट मेंटेन कर रहा है तो आप एंट्री लेना। कल यहाँ पे अब हमारे पास fomc और fomc के अंदर हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं 50 बीपीएस, मतलब जिस तरह आज की इन्फ्लेशन रिपोर्ट, cpi रिपोर्ट हमारे पास काफी ज्यादा बेहतर आई है, माशाल्लाह काफी ज्यादा अच्छी आई है, और यही साइन होता है एक बॉटम का, एक बुलिश रिवर्सल का, कि यहाँ पे क्या होता है कि मार्केट में चीजें अच्छी होना स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन एक बुल ट्रैप्स भी हो सकते हैं, ये काफी चीजें भी पीछे और चाहिए ना, क्योंकि ये जो चीज़ है ये स्टॉक मार्केट, म्यूचुअल फंड्स इन सब चीज़ों के लिए अच्छा है। लेकिन अगर हम क्रिप्टो की मार्केट में देखें तो अभी रिसेंटली एफटीएक्स का ताज़ा ताज़ा स्कैम हुआ है, इसके बाद बाइनेंस के फंड्स चल रहे हैं, लोगों का एक्सचेंजेस के ऊपर से बिल्कुल भरोसा उठ चुका है। तो ये सब चीज़ें भी आप पीछे नजर में रखो कि क्रिप्टो में इस वक्त क्या चल रहा है, सही है। कल यहाँ पे इंटरेस्ट रेट्स आने हमारे पास, उस चीज के रिगार्डिंग डिस्कॉर्ड पे आपको एक एक सेकंड की मैं अपडेट दूंगा। तो डिस्कॉर्ड सर्वर पे आपका देखो इस वक्त जिस तरह की मार्केट है ना, आपके फंडामेंटल्स के ऊपर डिमांड होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। अगर आप फंडामेंटल से अनलिंक्ड होकर सिर्फ और सिर्फ चार्ट पे बिलीव कर रहे हो तो आप एक गलत फहमी में हो, क्योंकि चार्ट बिल्कुल फंडामेंटल्स के अकॉर्डिंग मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर लो, यहाँ पे मार्केट अपडेट्स वाले सेक्शन के अंदर एक एक न्यूज आपको पोस्ट की जाएगी। अब आपका कल का ट्रेड सेटअप किस तरह होना चाहिए, तो वही आज के बाद कि अगर क्लोजिंग हो जाती है, सपोर्ट बनाता है, बिटकॉइन मेंटेन करता है, तो हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। लेकिन कल भी एक बहुत वॉलेटाइल मूव आएगी, और अब आपको अगर कोई एंट्री लेनी है, अगर आप चाह रहे हो कि आपको बहुत ज्यादा फोम हो रहा है कि नहीं यार तो बिटकॉइन मेरे हाथ से निकल गया ये वो, तो बिटकॉइन आपके हाथ से नहीं निकला, बिटकॉइन अभी ऑलमोस्ट ब्रेकआउट के ऊपर आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे वीकली चार्ट है और वीकली चार्ट पे मैंने आपको इस वाली कैंडल को कवर करके दिखाया था कि जी हमारे पास एक हैमर कैंडल बन रही है, और हैमर कैंडल का मतलब होता है एक रिवर्सल जब ये सपोर्ट पे बनती है और इसके बाद से मार्केट पंप होती है। यहाँ पे मैंने आपसे कहा था कि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बिटकॉइन को एक्यूमुलेट कर रहे हो, ठीक है, तो मेरी तो एक्यूमुलेशन चल रही है, मैं कहाँ से बिटकॉइन को बाय कर रहा हूँ ये आप सबको पता है। मतलब मैंने बिटकॉइन को चौबीस हजार पे भी खरीदा है, मैं उन्नीस हजार पे भी एंट्री ली है, मैंने सोलह हजार पे भी एंट्रीज ली। अगर बिटकॉइन अगर चौदह बारह हजार वाले रीजन के अंदर भी आता है तो मेरी एंट्रीज वहां पे भी होगी। लेकिन अभी जो हमारी नजरें हैं वो सबकी हैं ब्रेकआउट के ऊपर। अब fomc की अगर हमारे पास अच्छी रिजल्ट आ जाते हैं तो यहाँ पे हमारे पास अगर देखेंगे तो हमारे पास जो लास्ट एक बॉटम लगा था बिटकॉइन को लोकल 17,600 वाला, उस पूरे एरिया की कंसोलिडेशन की रेजिस्टेंस हमारे पास एग्जैक्टली इस पॉइंट पर है, और बिटकॉइन अब इस पॉइंट को टेस्ट करने आ चुका है। ये देखो अगर हम इस खाली ट्रेंड लाइन को हटा देंगे ना तो ये हमारे पास एक रिटेस्ट भी हो सकता है। किस तरीके का रिटेस्ट, मतलब सपोर्ट को तोड़ा, रिटेस्ट किया और मार्केट डंप, ठीक है, ये एक तरीके का वो भी हो सकता है। तो आपको अब जो एंट्री लेनी है ना fomc के बाद, अगर आप मजीद एक बहुत स्ट्रॉन्ग एंट्री लेना चाह रहे हो तो मेरी रिकमेंडेशन ये है कि बिटकॉइन को आप फ्लिप करने दो वीकली लेवल के ऊपर या डेली लेवल के ऊपर। एक हमारे पास ये वाला एरिया, जब ये एरिया हमारे पास कौन सा एरिया, अट्ठारह हजार चार सौ पाँच सौ वाला एरिया, जब देखो यही पूरी कंसोलिडेशन अठारह हजार चार सौ पाँच सौ हमारा एरिया फ्लिप होता है। फ्लिप होने के बाद हम यहाँ पे एंट्रीज लेंगे जो कि हमारी एक शॉर्ट टर्म एंट्रीज होंगी, जो कि मार्केट को हम ज़्यादा देख सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे मार्केट को देखा था, एक लोकल बॉटम लगाया था, फिर मार्केट ऊपर गई थी, फिर एक न्यू लोअर लो लगा। इसमें भी ऐसा हो सकता है कि मार्केट ऊपर जा सकती है, फिर एक न्यू लोअर लो लग सकता है। लेकिन आपने इस बीच एक चीज़ नहीं भूलनी है, वो है पीछे बाइनेंस के ऊपर और जितने भी सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस इस वक्त है उनके ऊपर चलने वाले फंड्स। तो कोई भी एंट्री लेने से पहले सुकून से एंट्री लो, पैसा आपका है, किसी असलम फ्रॉम इस्लामाबाद की बातों में आके अपना पैसा मत लगाना। मैं अगेन कह रहा हूँ, खाली मार्केट चार्ट्स पर डिपेंड नहीं करती, पीछे की चीज़ों को भी देखो। ये जो न्यूज़ आई है ये स्टॉक मार्केट दुनिया के लिए बहुत अच्छी है, लेकिन क्रिप्टो के अंदर इस वक्त काफ़ी बड़े बड़े स्कैम्स चल रहे हैं। कल यहाँ पे sbf को अरेस्ट किया है, यहाँ पे sbf की हेयरिंग है, उन चीज़ों का क्या होता है, ये सारी चीज़ें नज़र रखने वाली हैं। cz इस वक्त यूएसडीटी के विड्रॉल थोड़ी देर के लिए रोक दिए थे, यूएसडीसी के विड्रॉ बिल्कुल पॉज कर दिए थे कि बीयूएसडी डीपैग होने लगा था। तो ये सब चीज़ें भूल मत जाना, आप लोग ये सब चीज़ें दिमाग में रखो। अब एंट्री शॉर्ट टर्म में लेनी है, किस तरीके से लेनी है मैं आपको बताता हूँ, वापस रिपीट कर देता हूँ। फोर आवर्स के चार्ट में बिटकॉइन ऊपर क्लोज करे, क्लोज करने के बाद हमें बिटकॉइन यहाँ पे स्ट्रेंथ शो करे, स्ट्रेंथ जो होती है यहाँ पे स्ट्रेंथ क्या मतलब यहाँ पे बिटकॉइन अपनी शो करे कि बिटकॉइन यहाँ पे सपोर्ट को होल्ड कर रहा है। कैसे, यहाँ पे क्लोजिंग हो जाए, क्लोजिंग होने जो नेक्स्ट कैंडल खुले वो यहाँ पे मेंटेन करे, खुद को सपोर्ट मेंटेन करे, बिल्ड करे। जब आरएसआई हमारे पास एक मैनेज इसमें आ जाएगी, अभी तो बहुत ज्यादा ओवरबॉट है बिटकॉइन, ठीक है। अभी आप सबको भी पता है कि बिटकॉइन अभी बहुत ज्यादा ओवरबॉट है। अभी बिटकॉइन में हाथ डालना समझो उड़ती हुई छुरी को पकड़ना, या तो आपका हाथ कट जाएगा या तो आप छुरी को पकड़ लोगे, दो चीजें होंगी। इसी तरह या तो मार्केट यहाँ से पंप हो जाएगी या तो एक बहुत ही वॉलेटाइल जिस तरीके से ऊपर गई उसी वॉलेटाइल मूव की वजह से बिटकॉइन नीचे भी आएगा। तो वेट करो, यहाँ पे बिटकॉइन एरिया मेंटेन करता है, सत्रह हजार छह सौ पाँच सौ वाले एरिया को बिटकॉइन सपोर्ट बनाता है। Yes you can take entry. अगर वॉल्यूम देखो, ये चीज मैं डिस्कॉर्ड पे अपडेट करता रहूंगा साथ साथ, ठीक है। अभी मैंने कोई एंट्री नहीं ली, मैं यहाँ पे क्लोजिंग का वेट कर रहा हूँ। कल fomc है, कल यहाँ पे क्या मूव क्रिएट हो सकता है, अगर कल बीपीएस 50 बीपीएस आए तो आप वेट करना कि बिटकॉइन अब हमारे पास इस एरिया को फ्लिप कर दे, क्योंकि जब ब्रेकआउट्स होते हैं, ब्रेकआउट्स के बाद रिट्रेसमेंट पे एक मार्केट अच्छा पंप लेती है। इसी ब्रेकआउट को देखते हुए हम लोगों ने, आपको याद होगा अभी ग्यारह दिसंबर को एक एम ई ए एम बी की कॉल दी थी, ठीक है। ए एम बी भी क्या कर, यहाँ पे देखो ए एम बी की कॉल हम लोगों को किस तरीके से दी थी। अगर आप मेरे फ्री सिग्नल्स में आओ, आपको मैं डिस्कॉर्ड पे फ्री सिग्नल्स देता रहता हूँ, क्योंकि प्रीमियम के लोग मुझसे कहते हैं कि सर हमें प्रीमियम ज्वाइन करना है लेकिन हमारे पास पैसे नहीं होते, तो मैं उनको एक ट्रायल कॉल देता हूँ। देखो हमने यहाँ पे ब्रेकआउट पे एक एंट्री दी थी, ठीक है। ब्रेकआउट के ऊपर डिमांड उनके ऊपर हमने एंट्री दी थी और हमने कहा था कि हम बाय कर रहे हैं यहाँ पे आपके सेल्स जोन से, ठीक है। ब्रेकआउट के बाद आप देख सकते हो इस कॉइन ने कितना अच्छा यहाँ पे क्रिएट किया पंप, और हमें फोर्टी परसेंट तक का इसने जो है वो प्रॉफिट दिया और सबने बनाया, ठीक है। प्रीमियम पे भी डिस्काउंट आने वाले, मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से ब्रेकआउट होने के बाद एक अच्छा मूव आता है। तो आप वेट करना बिटकॉइन का ब्रेकआउट होने का, आपको लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री लेनी है, आप एक्यूमुलेट बिटकॉइन को करते रहो, ठीक है। इस तरीके से चलो, बाकी क्या fomc के ऊपर चल रहे हैं, क्या fomc हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ये सारी चीजें दोपहर की कल की वीडियो के अंदर मैं बहुत ज्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा इंशाल्लाह। और आपको मजीद इस चीज से जो अपडेटेड रखा जाएगा ना बिल्कुल, वो मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर पर अपडेट रखा जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान का इस वक्त वाहिद ऐसा डिस्कॉर्ड सर्वर है जिसको आप, जिसके ऊपर आपको हर एक एक सेकंड की हम अपडेट दे रहे हैं। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको पाकिस्तान का नंबर वन डिस्कॉर्ड बनाएंगे। सात हजार मेंबर्स हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर में ज्वाइन हो चुके हैं, दस हजार जल्दी से करवा दो तो आप लोग ज्वाइन करते रहो साथ साथ, ठीक है। टेलीग्राम इसलिए यूज नहीं करता क्योंकि टेलीग्राम पाकिस्तान में बैन है, इसलिए उसका इशू रहता है, तो आप डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर लो, ठीक है। तो बस यही थी चीजें, इन चीजों का ख्याल रखो, पीछे FUDS को मत भूल जाओ कि पीछे दूसरी चीजें क्या चल रही हैं। ये जो न्यूज आई है ये फाइनेंशियल मार्केट्स के लिए बहुत अच्छी है, लेकिन क्रिप्टो के पीछे जो भी पीछे FUDS चल रहे हैं उनको नजर में रखो, ठीक है, वो मत भूल जाना। यही लोग वेल्स चाहती है कि आप ग्रीड में आके सब भूल जाओ और वो आपको मैनिपुलेट लिक्विडेट कर दे, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं। तो बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ही ज्यादा ख्याल रखना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।